नमस्कार, नेक्स्ट IAS HINDI में आपका स्वागत है। करंट अफेयर्स के अंक में आज बात करेंगे आठ प्रमुख उद्योगों के सूचकांक पर। इसको पीआईबी ने कवर किया था और ये आपके जीएस में इकोनॉमी सेक्शन में कवर होगा और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों, ये यूपीएससी ने पहले क्वेश्चन पूछ चुका है, उसकी भी चर्चा हम लोग करेंगे इस अंक में। देखिए जो न्यूज़ बनी थी, न्यूज़ ये थी नवंबर 2023 में आठ प्रमुख उद्योगों, इंडेक्स ऑफ कोर इंडस्ट्री किसको बोलते हैं, का संयुक्त सूचकांक नवंबर 2022 की तुलना में 7.8% बढ़ गया है। याद रखिएगा, बढ़ोतरी हुई है। एक स्टेटमेंट दे देगा, कथन दे देगा यूपीएससी अपने प्रीलिम्स एग्जाम में कि अभी इंडेक्स ऑफ कोर इंडस्ट्री क्या बढ़ा है, घटा है या स्थिर हुआ है, तो आप उसको सही, जब आपको ये फैक्ट पता रहेगा तो आप तरह के स्टेटमेंट को सही कर पाएंगे दोस्तों। अब देखिए यूपीएससी 2015 में क्वेश्चन पूछा था, दिखा रहा हूं आपको, ये देखिए, आठ मूल उद्योगों के सूचकांक index of eight core industry में निम्नलिखित में से किसका सर्वाधिक महत्व दिया गया है, ये बताना था। और इसका, ये इसका उत्तर आप लोग कमेंट बॉक्स में देने का प्रयास कीजिएगा। इसका डिस्कशन हम लोग लास्ट में करेंगे। देखिए अब डिटेल के बारे में जानें तो को एट कोर इंडस्ट्री में कौन-कौन सा सेक्टर आता है दोस्तों। एक तो कोयला आता है, बिजली आता है, उर्वरक का क्षेत्र आता है, प्राकृतिक गैस का आता है, रिफाइनरी का आता है, स्टील का आता है दोस्तों। और इसमें आप अगर छो-, छोड़ रहे हैं तो विद्युत का एरिया होता है और कच्चा तेल का भी आता है। बाकी मोटा-मोटा एरिया यहाँ पे कवर किया जा चुका है। आठ प्रमुख उद्योग औद्योगिक उत्पादन सूचकांक IIP में जो वेटेज है भारांश का 40.27% हिस्सा रखते हैं दोस्तों, याद रखिएगा। 2015 में जब ये क्वेश्चन पूछा गया था तो उस टाइम इसका वेटेज था लगभग 38%, अभी बढ़ करके 40.27% हो गया है। ठीक है, अभी 30, पहले 38% था, अब बढ़ करके 40.27% हो गया है। अब IIP डेटा क्या है इसके बारे में जान लेते हैं। इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन इसको बोलते हैं। एक सूचकांक है जो अर्थव्यवस्था के विभिन्न क्षेत्रों में विनिर्माण, MANUFACTURING, इसको बोले तो विनिर्माण का मतलब MANUFACTURING गतिविधि पर नजर रखता है। IIP संख्या समीक्षाधीन अवधि आमतौर पर एक महीने पे यह जारी किया जाता है, हर महीने में ये जारी होता है IIP, याद रखिएगा। और आधार वर्ष 2017 में 2004-5 से बदल करके 2011-12 कर दिया गया था। याद रखिएगा, यूपीएससी ये भी पूछ लेता है कभी-कभी कि आधार वर्ष क्या है, तो आपको पता होना चाहिए। IIP अर्थव्यवस्था के विनिर्माण क्षेत्र का एक प्रमुख आर्थिक संकेतक है। इकोनॉमी इंडिकेट करता है कि इकोनॉमी किस दिशा में जा रही है भारत की या दुनिया के और क्षेत्र। भारत में IIP चलता है तो इसलिए भारत के लिए महत्वपूर्ण है। अब बात कर लेते हैं कि IIP डेटा जारी कौन करता है दोस्तों। इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन हर महीने सीएसओ द्वारा अंक संकलित और प्रकाशित किया जाता है। सीएसओ कहें तो सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन इसको बोलते हैं दोस्तों। केंद्रीय सांख्यिकी संगठन या सांख्यिकी कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय के अंतर्गत आता है दोस्तों। ये स्टेट मिनिस्ट्री होता है और इसके मंत्री हैं अभी राव इंद्रजीत जी, जो आपके लिए इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। IIP डेटा का प्रयोग कौन करता है इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। पूछ लेता है क्वेश्चन यूपीएससी की डेटा कौन प्रयोग करता है। IIP index of industrial production data का प्रयोग वित्त मंत्रालय, भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई, और जो निजी कंपनियों और विश्लेषकों जैसे विभिन्न सरकारी एजेंसियों द्वारा विश्लेषणात्मक उद्देश्यों के लिए किया जाता है दोस्तों। बेसिकली दोस्तों करने के लिए, एनालिसिस करने के लिए किस दिशा में अर्थव्यवस्था ग्रो कर रही है, ठीक, एनालिसिस के लिए। और इस डेटा का उपयोग तिमाही आधार पर सकल घरेलू उत्पाद, जिसको बोलते हैं ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट जीडीपी में MANUFACTURING सेक्टर के लिए सकल मूल्य वर्धित ग्रॉस वैल्यू एडिशन को संकलित करने के लिए भी किया जाता है। अब बात कर लेते हैं हम लोग IIP बनाम एएसआई। एएसआई क्या होता है? IIP का तो आप लोगों ने बहुत चर्चा सुनी है, जान लेते हैं आइए। IIP देखिए, इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन एक मासिक संकेतक है, ये हर महीने जारी किया जाता है। इकॉनमी को चेक करने के लिए किस दिशा में इकॉनमी जा रही है उसका इंडिकेशन करता है। वहीं वार्षिक औद्योगिक सर्वेक्षण एनुअल सर्वे ऑफ इंडस्ट्रीज का दीर्घकालिक औद्योगिक आंकड़ों का प्रमुख स्रोत है। एएसआई का जो प्रयोग होता है अर्थव्यवस्था में औद्योगिक गतिविधि के स्वास्थ्य को लंबे समय तक ट्रैक करने के लिए किया जाता है। IIP हर महीने के लिए जारी किया जाता है, प्रत्येक महीने के स्तर पर, और ये क्या है, वार्षिक होता है एक वर्ष। IIP की तुलना में ये सूचकांक जो है एएसआई है, उद्योगों के बहुत बड़े नमूने से संकलित है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों जो 2015 में यूपीएससी प्रीलिम्स में क्वेश्चन पूछा गया था, ये पूछा था, आठ नंबर क्वेश्चन था। आठ मूल उद्योगों के सूचकांक index of eight core industry में निम्नलिखित में से किसको सर्वाधिक महत्व दिया गया है? ऑप्शन ए था कोयला उत्पादन, ऑप्शन बी विद्युत उत्पादन, ऑप्शन सी उर्वरक उत्पादन, इस्पात उत्पादन। दोस्तों इसका सही उत्तर था विद्युत उत्पादन। क्यों? क्योंकि विद्युत उत्पादन 2015 के हिसाब से सबसे ज्यादा हिस्सेदारी रखता था, भारांश रखता था, 10.32% की हिस्सेदारी रखता था। और इसके अलावा अन्य उद्योगों अन्य उद्योगों का महत्व उनके भारांश के रूप में जून 2015 के आंकड़ों के अनुसार अलग-अलग था। जैसे उदाहरण के रूप में इसका कोयला का 2015 के अनुसार इसका भारांश था 4.38% लगभग। अगर वहीं उर्वरक की बात करें, उर्वरक का दोस्तों 1.25% था। और इस्पात की बात करें तो इसका 6.68%। अगर इन सब की तुलना करेंगे, अध्ययन करेंगे तो सबसे अधिक उत्पादन विद्युत उत्पादन का था। सबसे अधिक भारांश किसका था? तो विद्युत उत्पादन का। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आंसर बी। ठीक है, तो इस तरह दोस्तों पूछता रहता है, तो इस तरह के इसीलिए हम उन अंक को शामिल करते हैं आपके लिए जो आपके लिए आपकी प्रीलिम्स एग्जामिनेशन 2024 में बहुत महत्वपूर्ण हो सकता है। दोस्तों इस अंक को यहीं पर समाप्त करेंगे, मिलते हैं नेक्स्ट अंक में कुछ और ज्वलंत मुद्दों के साथ। तब तक जुड़े रहिए नेक्स्ट IAS के साथ। धन्यवाद।